Welcome to English Baba channel. Moments chapter nine class nine से जो है a house is not a home, आज हम करेंगे इसके question answer. तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना यार, सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर वन क्या है वो समझते हैं। What does the author notice one Sunday afternoon? एक संडे की दोपहर को ऑथर क्या नोटिस करता है कि अचानक उसके घर में से धुआं निकलने लगता है और अचानक से पूरा घर में आग लग जाती है। What is his mother's reaction? Mummy का क्या रिएक्शन होता है? मम्मी और बेटा दोनों घर के बाहर आ जाते हैं अपनी जान बचाने के लिए, और मम्मी जब बाहर आती हैं तो अपने साथ एक मेटल का बॉक्स लेके आती हैं जिसमें घर के कोई इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स वगैरह थे, पैसे वगैरह थे। इसके बाद वो क्या करती हैं, वो दोबारा घर के अंदर भागती हैं क्योंकि उसके जो फादर थे जो कि अब इस दुनिया में नहीं थे, उनके बचे हुए फोटोज और लेटर्स को वो लेने जाती हैं। अब इसी बात को अपने वर्ड्स में हम लिख देंगे। देखो, the author notice smoke coming out from ceiling. Ceiling क्या होता है? छत में से उसको धुआं दिखाई देता है सबसे पहले। The author and his mother ran out to save their life. अब जो अभी हमने यहाँ पे देखा था, ये देखो, ये रहा ऑथर, ठीक है, ये उसकी मदर वगैरह है, ये अपनी लाइफ बचाने के लिए घर के बाहर आ जाते हैं। His mother ran out of the house with a small metal box full of important documents. जब उसकी मम्मी घर के बाहर आ रही होती तो अपने हाथ में एक मेटल का एक बॉक्स उठाती है जिसके अंदर इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स थे। She runs again in the house to carry photographs and letters of her dead husband. लेकिन जो माँ होती है वो दोबारा से घर में, जलते हुए घर में घुस जाती है क्योंकि उनको क्या बचाने थे, उनके जो मरे हुए हस्बैंड यानी कि ऑथर के जो पापा थे, उनके जो पुराने फोटोज और लेटर्स थे उनको बचाने के लिए, उनको लाने के लिए वो दोबारा घर में घुसती है और उनको लेके आती है। Next question, why does he break down in tears after the fire? जब घर में आग लग जाती है, सारा काम हो जाता है, तो उसके बाद वो रोने क्यों लगता है? अब हुआ ये था कि उसके घर में पहले तो आग लग जाती है, पूरा का पूरा घर जल के खाक हो जाता है। जब वो आग वाग बुझती है पांच छह घंटे बाद उसको याद आता है कि यार जो मेरी पैट है यानी कैट है वो तो है ही नहीं। तो उसको ऐसा लगता है कि घर भी जल गया और शायद बिल्ली भी मर गई, कुछ हो गया, तो इतना दुखी होता है कि वो रोने लगता है। इसी बात को अपने वर्ड्स में लिखेंगे। The author's house was completely burn down. Author का जो घर था वो पूरी तरह से जल गया था, जैसा कि आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। His cat was also missing. उसकी कैट भी नहीं मिल रही थी, पता नहीं वो कहीं चली गई या जल गई, क्या हुआ। That is why he breaks down in tears after the fire. इसीलिए वो ब्रेक डाउन का मतलब है रोने लगता है।
Why is the author deeply embarrassed next day in school? अगले दिन स्कूल में वो इतना ज्यादा शर्मिंदा क्यों होता है? Which word show his fear and insecurity? किन वर्ड से ये पता चलता है? अब होता यह है कि भाई जब उसके घर में आग लग जाती है तो उसकी यूनिफॉर्म, बैग, बुक्स सब जल जाते हैं। अगले दिन जब वो स्कूल जाता है तो उसके पास स्कूल की यूनिफॉर्म नहीं होती, ना ही स्कूल का बैग होता है। तो अब सारे बच्चों में वो अलग सा नजर आता है। आपने देखा भी होगा कभी कभी जब बच्चों का बर्थडे होता है, जब वो यूनिफॉर्म नहीं पहन के आते कैजुअल ड्रेस में, तो वो अलग ही दिखाई देते हैं। तो इसलिए उसको इस बात की शर्म आ रही थी, ना ही उसके पास कोई बैग था, ना ही कोई बुक्स थी। इसी बात को अब हम अपने वर्ड्स में लिख देंगे। The author was wearing casual cloth. देख रहे हो यहाँ पे उसने कैजुअल कपड़े पहने हुए थे। He had no bag and books. ना तो भाई उसके पास बैग था और ना ही बुक्स थी। एज एवरीथिंग वाज बर्न, क्योंकि हर चीज जल गई थी। This is why the author was deeply embarrassed the next day in school. और इसीलिए वो स्कूल में एम्बेरस था। ये लाइन पूरी मैंने क्वेश्चन में से ही उठाई है। अब वो ये भी पूछ रहा है कौन से वर्ड्स ये बताते हैं कि वो उसके फियर को और इनसिक्योरिटी को। ये देखो, the words just wanted to curl up and die. उसने लिखा है कि बस मैं सब कुछ खत्म करना चाहता था और मरना चाहता था। Show his fear and insecurity. इस बात से उसका फियर और इनसिक्योरिटी पता चलता है। चिल्ड्रन, अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज यार एक लाइक कर देना। आपके एक छोटे से लाइक से बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो मैं तीन तक काउंट करूंगा चिल्ड्रन, प्लीज वीडियो लाइक कर देना। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे भाई प्लीज सब्सक्राइब कर दो, सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहे। The cat and the author are very fond of each other. अगर आपके भी घर में कोई पेट डॉग वगैरह है तो आपने देखा होगा आप भी उसको बहुत प्यार करते हो, वो भी आपको बहुत प्यार करता है। How has this been shown in the story? Story में इस चीज को कैसे दिखाया गया है? Where was the cat after the fire? जब घर में आग लग गई थी तो उसके बाद बिल्ली कहाँ चली गई थी? Who brings it back and how? और कौन इसको वापस लाता है, कैसे? अब पूरी स्टोरी में ये दिखाया गया है कि जो ऑथर है और बिल्ली है दोनों एक दूसरे के काफी फॉन्ड ऑफ थे। जब भी वो होमवर्क करता था या कोई काम करता था वो उसके साथ रहती थी, उसकी पॉकेट में सो जाती थी। लेकिन जब आग लगी तो वो बिल्ली डर गई थी और डर के मारे कहीं भाग गई थी। लेकिन लास्ट में क्या होता है कि एक स्ट्रेंजर लेडी स्ट्रेंजर लेडी को वो कैट मिल जाती है और कैट के गले में एक पट्टा डला हुआ था, उस पट्टे पे कोई फोन नंबर या एड्रेस वगैरह था, उसको देख के वो उसको ले आती है। इसी बात को अब हम अपने वर्ड्स में लिख देंगे। The author loved his cat very much. Author अपनी कैट से, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो, बहुत प्यार करता था। She kept sitting beside him when he did his homework. और जब भी वो अपना होमवर्क वगैरह करता था वो कैट जो उसके बगल में बैठी रहती थी। The cat was scared of fire and ran away. हुआ क्या था कैट के साथ, जब घर में आग लगी थी तो कैट भी पैनिक हो गई, डर गई, जैसा कि आपको यहाँ डरी हुई कैट दिखाई दे रही है, और वो कहीं दूसरी जगह भाग गई थी। A stranger lady brings cat by cat, by नहीं आएगा, सॉरी बैक आएगा। एक अननोन जो लेडी थी वो कैट को वापस ले ले आती है as it had phone number on its collar. अच्छी बात ये थी कि विदेशों में क्या होता है जनरली, आजकल तो इंडिया में भी होने लगा है कि लोग अपने पेट के आ, गले में एक पट्टा वगैरह डाल देते हैं, सो that अगर वो मिसिंग हो जाए तो लोग उसको वापस ले आए, उस पर फोन नंबर एड्रेस होता है तो उससे वो वापस उसको ले आते हैं। What actions of the schoolmates change the author's understanding of life and people and comfort him emotionally? अब भाई वो बहुत ज्यादा सैड था जैसा कि हमने देखा, क्या इसको स्कूल वाले उसकी हेल्प करने के लिए कहते हैं, किस तरह से उसका जो अकेलापन है गायब हो जाता है और दोबारा से वो लाइफ एंजॉय करने लगता है। When his schoolmates come to know about his house fire and his loss, जब उसके स्कूल के दोस्तों को ये पता चलता है कि भाई इसके घर में आग भी लग गई है, सब कुछ जल के खाक हो गया है, वो उसकी हेल्प करते हैं। क्या करते हैं? दे परचेज बुक्स, वो उसके लिए बुक्स खरीदते हैं, बैग खरीदते हैं, कपड़े खरीदते हैं, शूज खरीदते हैं। This surprise from the schoolmates, ये जो सरप्राइज मिलता है स्कूलमेट्स को, चेंज ऑथर्स, ये देखो पूरी लाइन मैंने यहीं से उतारी है क्वेश्चन में से, change author's understanding of life and people and comfort him emotionally. पूरी तरह से उसका जो रुख है जिंदगी के लिए जिसमें वो बहुत ज्यादा उदास हो चुका था, वो दोबारा से खुश हो जाता है। He gets new friends, उसको नए दोस्त मिल जाते हैं, उसकी जो लोनलीनेस यानी अकेलापन है, वैनिश का मतलब वो गायब हो जाती है और वो अपनी लाइफ को दोबारा से एंजॉय करने लगता है। What is the meaning of my cat was back and so was I? Last में अगर आपने ये स्टोरी पढ़ी है तो एक सेंटेंस लिखा है, मेरी कैट भी वापस आ गई थी और मैं भी। इसका क्या मतलब है? Had the author gone anywhere, क्या ऑथर कहीं चला गया था? Why does he say that he is also back, वो ऐसा क्यों कहता है? The author's cat was missing since fire broke out in his home. जब से घर में आग लगी थी जो बिल्ली थी वो भी मिसिंग थी। He was in depression, और बेचारा वो इतना ज्यादा सदमे में था। But when he gets back his lost cat, जब उसको अपनी खोई हुई बिल्ली मिल जाती है, he was so happy, वो इतना खुश हो जाता है कि वो ये कहता है my cat was back and so was I. ये पूरी लाइन मैंने क्वेश्चन से उठाई है कि मैं भी जिंदगी में वापस आ गया हूँ और मेरी कैट भी। एक क्वेश्चन पूछ रहा है had the author gone anywhere, तो इसका आंसर बस नो है, no author had not gone anywhere, author कहीं नहीं गया था। Why does he say that he was also back, वो ऐसा क्यों कहता है? He says that because he had started hating his life, क्योंकि वो अपनी लाइफ से नफरत करने लग गया था। But when his cat was found, लेकिन जब उसकी कैट मिल गई, he was happy again in life, वो दोबारा से लाइफ में खुश हो जाता है। इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखता हूँ कितने बच्चे राइट आंसर देते हैं। ऑथर्स डैश वाज मिसिंग, क्या मिसिंग था? उसकी कैट मिसिंग थी, उसका डॉग मिसिंग था, उसकी गोट मिसिंग थी या नन? आप अपने आंसर में ए लिख सकते हो, बी लिख सकते हो, सी लिख सकते हो या डी, ठीक है। सो देखता हूँ कितने बच्चे राइट आंसर देते हैं कमेंट में, ठीक है। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।